Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Friend, आज हम तीन से चार साल की बच्चे के लिए umbrella frock cutting and stitching step by step बताएंगे। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। फैब्रिक हमारा टू फोल्ड है। फैब्रिक की लंबाई है आठ पॉइंट टू इंच। फैब्रिक की चौड़ाई पंद्रह इंच है। फैब्रिक को हम फोल्ड कर देंगे। फैब्रिक हमारा फोर फोल्ड हो गया। इसके बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे साढ़े चार इंच पर। आर्म होल की लंबाई हम ढाई इंच लेंगे और निशान को स्केल से मिलाएंगे, सीधी लाइन खींचेंगे। इसके बाद हम आर्म होल की गुलाई कर देंगे। इसके बाद हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। जितनी हमारी चेस्ट है उसे चार से डिवाइड करेंगे तो चेस्ट का निशान हमने सात इंच पर लगाया है। ऐसे हम कमर का निशान साढ़े छः इंच पर लगाएंगे। दोनों निशान को हम स्केल से मिलाएंगे। जब जैसे हमने निशान लगाया है वैसे हम इसकी कटिंग कर देंगे। फ्रेंड, हमारे टॉप पार्ट की कटिंग हो गई है। टॉप पार्ट को हम खोल के देखेंगे। ये हमारे टॉप पार्ट के दोनों पल्ले हैं। इसको हम फोल्ड करके साइड में रख देंगे। स्कर्ट पार्ट की कटिंग करेंगे। फैब्रिक हमारा टू फोल्ड है। फैब्रिक की चौड़ाई साढ़े उन्नीस इंच है। फैब्रिक की लंबाई साढ़े उन्नीस इंच है। एक कोने से उठा के इसे हम ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। फैब्रिक हमारा ट्रायंगल में फोल्ड हो गया है। ये ओपन साइड है। फैब्रिक हमारा चार फोल्ड है। अब इसी के ऊपर हम ऊपर साइड टॉप पार्ट को रखेंगे, अच्छे से सेट करेंगे और चाक से हम निशान लगाएंगे। इंची टेप को टॉप पार्ट के नीचे रखेंगे और ग्यारह इंच पर निशान लगाएंगे। ऐसे में हम पूरे में ग्यारह ग्यारह इंच पर निशान लगाएंगे। इसके बाद सभी निशान को आपस में मिलाएंगे। ये हमारे फ्रॉक का घेरा है। टॉप पार्ट को उठा के हम साइड में रखेंगे। जैसे हमने निशान लगाया वैसे हम इसकी कटिंग कर देंगे।
फ्रेंड, हमारी स्कर्ट पार्ट की कटिंग हो गई है, ये देखिए। इसके बाद इसको फोल्ड करके साइड में रखेंगे, टॉप पार्ट को लेंगे, ऊपर की साइड एक बार फोल्ड करेंगे, फिर से फोल्ड करके हम स्टिच करेंगे शोल्डर। ऐसे दूसरा वाला शोल्डर भी फोल्ड करेंगे, फिर स्टिच करेंगे इस पर। फ्रेंड, हमारे शोल्डर पर स्टिच हो गई है। इसके बाद टॉप पार्ट को हम सीधा करेंगे।
इसके बाद एक और ये भी पट्टी लेंगे, उसको आगे की साइड से फोल्ड करके आर्मोल पर रखेंगे। इसके बाद एक और और ये भी पट्टी लेंगे, उसको भी आगे की साइड से फोल्ड करके आर्मोल पर रखेंगे। ऐसे हम दूसरे आर्मोल पर भी पट्टी को रखेंगे और आर्मोल पर स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारे आर्मोल पर स्टिच हो गई है। अब आर्मोल में हम छोटे छोटे कट लगाएंगे। कट लगाने से बहुत अच्छी डिज़ाइन बनती है पलटने के बाद और बहुत फिनिशिंग आती है।
फ्रेंड, आर्मोल में कट लग चुका है। इसके बाद पट्टी को एक बार फोल्ड करके पीछे की साइड हम टर्न कर देंगे। ऐसे हम दूसरी वाली पट्टी को फोल्ड करके पीछे की साइड टर्न कर देंगे और स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारे दोनों आर्मोल बन चुकी हैं और स्टिच भी हो गई है। इसके बाद फोल्ड करके साइड में रखेंगे। फैब्रिक की दो पट्टी लेंगे, जिसकी चौड़ाई है दो इंच, लंबाई है आठ इंच। पट्टी को एक बार फोल्ड करके इस पर हम स्टिच करेंगे। ऐसे हम दूसरी वाली पट्टी को भी फोल्ड करके स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी पट्टी पर स्टिच हो चुकी है। सेफ्टी पिन लेंगे, उसे पट्टी में ऐसे फंसाएंगे और पट, सेफ्टी पिन से हम पट्टी को पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड, सेफ्टी पिन को निकालेंगे, ऐसे हम दूसरे वाले पट्टी में सेफ्टी पिन को फंसाएंगे और पलट देंगे। बहुत ही आसानी से सेफ्टी पिन से पट्टी को हम पलट देंगे। सेफ्टी पिन को निकाल के हम साइड में रखेंगे। ये हमारी दोनों पट्टियां हैं। इसके बाद हम टॉप पार्ट को लेंगे। इसके बाद एक पट्टी को लेंगे, टॉप पार्ट के नीचे रखेंगे। दूसरी वाली पट्टी को भी टॉप पार्ट के नीचे रखेंगे। दूसरा वाला टॉप पार्ट लेंगे, अच्छे से सेट करके उसके ऊपर रखेंगे और स्टिच करेंगे।
फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। इसके बाद स्कर्ट पार्ट को लेंगे, टॉप पार्ट के ऊपर अच्छे से सेट करके रखेंगे। राइट साइड दोनों अंदर साइड है। ऐसे दूसरा वाला पल्ला लेंगे, अच्छे से सेट करके रखेंगे। इसकी भी राइट साइड दोनों अंदर की साइड है। स्टिच करेंगे फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। इसके बाद घेरे वाले पल्ले को ऐसे सीधा करेंगे। जो हमारा फैब्रिक है सिलाई वाला ऊपर साइड रहेगा और स्टिच करेंगे ऐसे दूसरी साइड भी। जो हमारी स्टिच है फैब्रिक के ऊपर आएगी। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। इसके बाद फ्रॉक को अच्छे से सेट करके फोल्ड करके साइड में रख देंगे। फैब्रिक की दो पट्टी लेंगे। पट्टी की चौड़ाई ढाई इंच है दोनों पट्टी की, लंबाई है सत्रह इंच। पट्टी को ऐसे हम फोल्ड करेंगे। आगे की साइड हम चौक से निशान लगाएंगे, ऐसे हमें स्टिच करना है। दूसरी वाली पट्टी को भी फोल्ड करके निशान लगाएंगे, ऐसे हमें स्टिच करना है ये वाली पट्टी को भी। फ्रेंड, हमारी दोनों पट्टियां स्टिच हो चुकी हैं। जो हमने तिरछा स्टिच किया उसे हम कट करके निकाल देंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक। इसके बाद कुछ नुकीली चीज़ लेंगे, उसी से हम पट्टी को पलट देंगे। फ्रेंड, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले आपको। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए फ्रेंड। फ्रेंड, हमने पट्टी को पलट दिया है। इसके बाद हम फ्रॉक को लेंगे, एक फीता को लेंगे, टॉप पार्ट के पास अच्छे से हम उसे पिन से अटैच करेंगे। दूसरे साइड के फीते को भी हम पिन से अच्छे से अटैच करेंगे और फ्रॉक को अच्छे से सेट करके हम स्टिच कर देंगे। फ्रेंड, हमारे फ्रॉक पर फिटिंग वाली स्टिच हो चुकी है। इसके बाद हम फ्रॉक का बॉटम बनाएंगे, एक बार फोल्ड करके स्टिच करेंगे। फ्रेंड, हमारी स्टिच हो चुकी है। फिर से हम फोल्ड करके स्टिच करेंगे ताकि हमारी फिनिशिंग अच्छे से आए। एक बार फोल्ड करने से, स्टिच करने से अच्छी फिनिशिंग नहीं आती है umbrella frock में। फ्रेंड, ये हमारी स्टिच हो चुकी है कितने फिनिशिंग के साथ। फ्रॉक पर हम बटरफ्लाई लगाएंगे। बटरफ्लाई लगाने से फ्रॉक का लुक बहुत प्यारा आएगा। अपने बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रॉक। थैंक यू फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, हर हर महादेव।